नमस्ते प्रिय छात्र, Learners Academy English School e learning classes में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा तीन में हिंदी विषय में चैप्टर सिक्स Puchhna Mali Se इस पाठ का किताबी अभ्यास देखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कठिन शब्दों के अर्थ। सुगंधित मतलब खुशबूदार, कपास मतलब कॉटन मतलब रुई, आदर सम्मान, कुरूप बदसूरत, रेशो धागो, रक्षा बचाव, प्रिय प्यारे, गुण तो विशेषताएं, उपयोगिता मतलब महत्व, क्षमा मतलब माफ। बच्चों, पाठ बोध में प्रश्न एक में कुछ मौखिक प्रश्न दिए गए हैं। इन प्रश्नों के उत्तर आपको लिखने नहीं हैं, परंतु ओरल ही मौखिक देने हैं। प्रश्न एक, प्रश्नों के उत्तर दो, मौखिक। क, सभी फूल कपास से क्यों चिढ़ते थे? उत्तर में क्या आएगा? उत्तर में आएगा, सभी फूल कपास से इसीलिए चिढ़ते थे क्योंकि माली उसका ज्यादा ध्यान रखता था। ख, गुलाब ने अपनी प्रशंसा में माली से क्या कहा? उत्तर में आएगा, गुलाब ने कहा कि मैं फूलों का राजा हूँ, कपास का पौधा मेरे पास शोभा नहीं देता। ग, सुंदर फूलों ने अपनी क्या-क्या उपयोगिताएं गिनाई? उत्तर में आएगा कि सुंदर फूलों ने कहा कि सभी लोग उन्हें आदर देते हैं और उनकी सुगंध सभी को अच्छी लगती है और उन्हें देवताओं पर भी चढ़ाते हैं। इस तरह से वे सबको प्रिय है। इस तरह से अपनी उपयोगिता गिनाई। लिखित बच्चों, यहाँ पर आपको ये प्रश्नों के उत्तर अपने टेक्स्ट बुक में भी लिखने होंगे एवं प्रश्न और उत्तर दोनों अपनी नोटबुक में भी लिखने होंगे। क, कपड़े कैसे बनाए जाते हैं? उत्तर में हम क्या लिखेंगे? कपड़े कपास के रेशों से सूत काट कर बनाए जाते हैं।
ख, दीपक की बाती बनकर कौन जलता है? उत्तर में लिखेंगे, दीपक की बाती बनकर कपास का फूल जलता है। ग, माली ने फूलों को क्या समझाया? उत्तर में हम लिखेंगे, माली ने फूलों को समझाया कि रूप, रस, गंध ही नहीं, गुण सबको प्रिय होते हैं। घ, सभी फूलों ने कपास से क्षमा क्यों मांगी? उत्तर में लिखेंगे, सभी फूल कपास की उपयोगिता जान चुके थे, इसलिए कपास से क्षमा मांगी। प्रश्न दो, सही वाक्य पर सही का निशान और गलत पर गलत का निशान लगाओ। बच्चों, यहाँ पर हमें वाक्य कौन सा सही है और कौन सा गलत है ये दर्शाते हुए यहाँ पर निशान करने हैं। क, माली कपास की ज़्यादा देखभाल करता था। तो सही है ना, कपास की ज़्यादा देखभाल करता था माली। तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएँगे। ख, सभी फूलों ने कपास की शिकायत की। सभी फूलों ने शिकायत की थी ना कपास की, तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएँगे। गेंदा फूलों का राजा है, तो ये वाक्य तो गलत है ना, क्योंकि फूलों का राजा कौन है? गुलाब है। तो यहाँ पर हम गलत की निशानी लगाएँगे। कपास का फूल देवी देवताओं पर चढ़ाते हैं, गलत। गुण ही सबको प्रिय होते हैं। जी हाँ, गुण ही सबको प्रिय होते हैं ना, तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएँगे। प्रश्न तीन, माली ने ऐसा क्यों कहा कि रूप रस गंध ही नहीं गुण सबको प्रिय होते हैं, ऐसा माली ने क्यों कहा? तो उत्तर में हम लिखेंगे, माली ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वह सभी फूलों को बताना चाहता था कि आप सबकी तरह कपास में रंग, रूप और सुगंध न होने पर भी अपने गुणों और उपयोगिता के कारण कपास सबका चहेता है।
भाषा ज्ञान। बच्चों, आपकी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर फोर्टी टू पे भाषा ज्ञान दिया गया है। आइए देखते हैं। प्रश्न एक, कौन है एक, कौन है अनेक? चुनकर लिखो। कौन है एक और कौन अनेक है, चुनकर हमें लिखना है। पर कहाँ से चुनना है? यहाँ पर जो बॉक्स में जो कुछ शब्द दिए गए हैं, उन्हीं शब्दों में से कौन एक है और कौन अनेक है वो हमें चुनना है और इधर लिखना है। जैसे कि पौधा एक है ना, और पौधे मतलब अनेक है, तो पौधा पौधे। इसी तरह से रेशा और रेसे, रेशा एक है जबकि रेसे अनेक है। इसी तरह से स्त्री स्त्रियाँ, एक स्त्री हो तो स्त्री बोलते हैं ना, और दो से ज़्यादा स्त्री हो, दो या दो से ज़्यादा तो स्त्रियाँ। इसी तरह से कपड़ा कपड़े। तो बच्चों, जो चीज़ एक होती है, जो वस्तुएं एक होती है, वह शब्द एक वचन में आएगा, और जो दो या दो से अधिक हो वह शब्द बहुवचन में आएगा। तो आपको पता चल गया ना कि एक वचन किसे कहते हैं और बहुवचन किसे कहते हैं। प्रश्न दो, उल्टे अर्थ वाले मतलब कि विलोम शब्द से मिलान करो। यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं। बच्चों, हमें क्या करना है? उल्टे अर्थ वाले जो कि विलोम शब्द हो उनसे हमें मैच करना है। जैसे कि उत्तर तो प्रश्न, विलोम शब्द क्या है उत्तर का? प्रश्न। सर्दी गर्मी। अधिक, अधिक का विलोम शब्द क्या है? कम। दिन तो रात। इसी तरह से अंधेरा उजाला, बाहर भीतर, अच्छा बुरा, जमीन आसमान। तो बच्चों, यहाँ पर हमने क्या किया? उल्टे अर्थ वाले शब्द से मिलान किया, मतलब ये सब एक दूसरे से विलोम शब्द है ना, विलोम मतलब ऑपोजिट। प्रश्न तीन, यह भी जाने। र को कई तरह से लिखते हैं, पढ़ो और समझो।
घर, र plus a is equal to र। यहाँ पर र से अ मिलने से पूरा र इसी तरह से लिखते हैं। प्रश्न, प प्लस र is equal to प्र। प के साथ र मिलने से प्र लिखेंगे। तो यहाँ पर र कहाँ आ गया? यहाँ पे आ गया। ड्रामा, ड प्लस रा is equal to draw. तो यहाँ पर र कहाँ आया? इधर नीचे। इसी तरह से सूर्य, र प्लस य is equal to र्य। र्य में य के ऊपर रेफ बन के र आ गया। सुंदर, र plus a is equal to र। यहाँ पर र के साथ अ मिलने से पूरा र इस तरह से लिखते हैं। समुद्र, the plus र is equal to द्र। यहाँ पर र कहाँ आ गया? द के इधर। राष्ट्र, ट प्लस र is equal to ट्र। यहाँ पर र पदेन बन के आ गया। वर्षा, र प्लस सा is equal to शा। तो यहाँ पर सा के ऊपर रेफ बन के आ गया। तो बच्चों, र के ये रूप है, पूरा र, फिर इस तरह से आए, जैसे कि समुद्र, क्रम, प्रकाश, तो वह है पदेन कहते हैं उसे। इसे भी पदेन कहते हैं। ट के नीचे आया ना, ट्र बन के र, तो इसे पदेन कहते हैं। और हाँ, यहाँ पर जो शा के ऊपर आया ना, उसे रेफ बन के आया, तो उसे रेफ कहेंगे। तो ये सब र के रूप है। सूर्य और वर्षा शब्दों में र में से अ निकल गया है। सूर्य और वर्षा शब्द जो है ना, उसमें र में से अ निकल गया है, तो यह हुआ र, मतलब आधा र, खोड़ा र कहते हैं इसे। तो उसमें रेफ बन के आएगा। शब्दों को सही जगह में लिखो। बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, हमें उसकी सही जगह पर लिखने हैं। जिस तरह से ये है पूरा र, ये रेफ बन के आया है ना र, मतलब के आधा र जब व्यंजन के साथ मिला तो इस तरह से रेफ बन गया। और ये है पदेन, पदेन बन के आ, आ गया र। तो हमें यहाँ से शब्द चुनकर यहाँ पर लिखने हैं कि र के कौन से रूप के ये शब्द है। जिस तरह से पूरा र किस में आता है? मंदिर में एवं सर्दी, इसमें भी पूरा र आया ना, तो यहाँ पर लिखेंगे सर्दी। रेफ बनकर र कहाँ पर आया है? सौंदर्य।
और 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 वर्षा। तो ये शब्द हम यहाँ पर लिखेंगे र के इस रूप के नीचे। और हाँ, पदेन, पदेन बनकर र कहाँ पर आया है? कौन से शब्द पर आया है? क्रम और प्रतिदिन। और ये पदेन बनकर र कौन से शब्दों में आया है? ट्राम एवं ट्रक। तो यहाँ पर इस तरह के र के रूप वाले शब्द हम लिख देंगे। बच्चों, आगे है प्रश्न चार, सही शब्द चुनकर लिखो। बच्चों, यहाँ पर चार शब्द दिए गए हैं, हमें खाली जगह में वो शब्द लिखने हैं। फूलों की तरह, फूलों की तरह कोमल, शहद की तरह, शहद की तरह मीठा, पर्वत की तरह, पर्वत की तरह ऊंचा और बर्फ की तरह, बर्फ की तरह क्या होता है? ठंडा। तो बच्चों, ये जो शब्द दिए गए हैं ना, कोमल, मीठा, ऊंचा, ठंडा, ये सब क्या है? विशेषण है। विशेषता दर्शाते हुए शब्द है ना, तो इन शब्दों को विशेषण कहते हैं। प्रश्न पाँच, जिन शब्दों के नीचे रेखा खींची है वे किसके लिए है? बच्चों, यहाँ पर वाक्य दिए गए हैं और जिन शब्द के नीचे रेखा खींची है वो शब्द किसके लिए है, ये हमें बताना है। जिस तरह से सभी फूल उससे चिढ़ते थे, तो यहाँ पर कौन से शब्द के नीचे रेखा खींची गई है? उससे। उससे मतलब किसकी बात की गई है? सभी फूल किससे चिढ़ते थे? कपास से चिढ़ते थे ना, तो कपास से, उससे मतलब कपास, कपास की बात की गई है ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कपास। ख, मैं फूलों का राजा हूँ। मैं, मैं शब्द किसके लिए है? गुलाब के लिए है ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे गुलाब। इसी तरह से तुम इस पर अधिक ध्यान देते हो। तुम किसके लिए शब्द है? माली के लिए है ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे माली। तो बच्चों, उससे, मैं, तुम शब्द संज्ञा की जगह आए हैं, मतलब ये संज्ञा है ना, इसकी जगह पर तुम, मैं, उससे ये शब्द आए हैं ना, तो उसे क्या कहते हैं? सर्वनाम शब्द कहते हैं। ये सब क्या है? सर्वनाम शब्द है। उससे, मैं, तुम, इससे, उसे, ये सब क्या होते हैं शब्द? ये शब्द सर्वनाम कहे जाते हैं। आगे है कुछ करने को। कपास के रेशों से सूत बनता है, पता करो और लिखो इनसे क्या बनाया जाता है, क्या क्या बनाया जाता है।
तो बच्चों, यहाँ पर नारियल का चित्र दिया गया है ना। नारियल के रेशों से क्या बनता है? चटाई, रस्सी, बैग, सजावट की वस्तुएं सब बनता है ना नारियल के रेशों से। और नीम के पत्तों से, नीम के पत्तों से क्या बनता है? तेल बनता है, साबुन बनता है, दवाइयाँ, क्रीम आदि सब बनता है ना। और गुलाब के फूल से, गुलाब के फूल से क्या बनाया जाता है? गुलाब जल, इत्र, गुलकंद, शरबत, साबुन, क्रीम आदि सब गुलाब के फूल से बनता है ना। तो बच्चों, आशा है कि यहाँ पर आपको चैप्टर सिक्स का भाषा ज्ञान, उनके प्रश्न एवं उत्तर अच्छे से समझ में आ ही गए होंगे। तो हाँ, आपको अपनी हिंदी की टेक्स्ट बुक में लेखन कार्य पूर्ण करना होगा और नेक्स्ट वीडियो में हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you.